हाय फ्रेंड्स, अभी तक तो मैंने काफ़ी सारे वीडियो बनाए हैं, जैसे खाने पर, जैसे देसी डॉग को क्या खाना दे, लैब्राडोर को क्या खाना दें, जर्मन शेफर्ड को क्या खिलाएं, छोटे बच्चों को क्या खिलाएं, एडल्ट डॉग को क्या खिलाएं, ये सभी विषय पर इस चैनल में बात हो चुकी है। लेकिन एक बात करना आप लोगों से अभी भी बाकी है, वो है डॉग जब बीमार पड़े तो उसे क्या खिलाएं, Bimar dog को कौन सा खाना दें। चलिए आज इस टॉपिक पे बात करते हैं। Bimar dog को जो खाना देना है वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि आपके डॉग को हुआ क्या है। अगर आपका डॉग को समझिए कि कई दस्त हो रही है, मतलब लूज मोशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, पतला पैखाना, लूज मोशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो क्या करेंगे कि उसे, सुनने में तो थोड़ा अजीब लगेगा लेकिन <laughs> डॉग का खाना कुछ इस तरह का है, उसे हम लोग बोलते हैं कि बॉयल्ड आलू और बॉयल्ड चिकन दें। बॉयल्ड आलू बॉयल्ड चिकन देने से अगर अगर आप दवा ना भी देंगे तो कई एक नाइन्टी परसेंट चांस है कि वो जो है पेट की जो जिस वजह से हो रही है कि इन्फेक्शन वगैरह आ गया होगा या कुछ कचरा वगैरह खा लिया होगा, वो उस खाने में मिल के वो निकल जाएगा और डॉग जो है तीन चार दिनों में सही हो जाएगा। ऐसा होता है। लेकिन हाँ, एकदम पतला पैखाना हो रहा गया है, एकदम ही डायरिया हो रहा है, तो फिर दूसरे ढंग का तो बात है। अब आते हैं, अगर आपका डॉग वॉमिटिंग कर रहा है, समझिए कि उल्टियाँ कर रहा है बहुत ज़्यादा, तो क्या खाना देंगे? तो अगर डॉग आपका वॉमिटिंग कर रहा है तो आप कोई भी खाना नहीं देंगे <laughs> क्योंकि अगर खाना देंगे तो वो और वॉमिटिंग करेगा और उल्टियाँ करेगा। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, जब डॉग उल्टी करता है उसके उससे लगभग में छः घंटे तक उसे न खाने दें न पीने दें। उसके बाद जो है कुछ खाना दे सकते हैं, लेकिन वो भी खाना वही जो है चिकन और पोटैटो, प्रोवाइडेड कि वो चिकन एलर्जी ना हो। चिकन किसी किसी बहुत रेयर है, लेकिन किसी किसी डॉग में चिकन एलर्जी भी होता है, तो वो पहले से आपको पता रहा रहा होगा। लेकिन वो जो है चिकन और आलू अगर देने से, बॉयल्ड आलू देने से वो जनरली ठीक रहता है, सेफ रहता है। और अगर देखेंगे कि बहुत उसके बाद भी वो फिर वॉमिटिंग कर रहा है, तब क्या करेंगे कि उसे दवाइयाँ तो देंगे, दवाइयों के साथ साथ हम लोग क्या करेंगे कि उसे थोड़ा थोड़ा इलेक्ट्रॉल पाउडर या उस तरह का घोल बना के हम लोग इलेक्ट्रॉल जो सॉल्यूशन दे के उसे पिलाएंगे थोड़ा थोड़ा करके। और उसके साथ हम लोग जो है सैमोलैक वगैरह दे सकते हैं। सैमोलैक आता है और सेरेलैक आता है, वो दे सकते हैं। तो ये हो गई आपका डायरिया और वोमिटिंग की बात। अगर डॉग बुखार को बुखार है, फीवर है, तो क्या खाना देंगे? अगर फीवर है तो डॉग को सुपाच्य फूड, मतलब जो जल जल्दी हजम होने वाला चीज़, वो दे सकते हैं। जल्दी हजम होने का चीज़ मतलब आप लोग दे सकते हैं, पनीर दे सकते हैं, और जिसमें फैट ज़्यादा नहीं हो, बॉयल्ड राइस वेजिटेबल के साथ मिक्स करके वो आप दे सकते हैं। थोड़ा सा उसमें अगर एग्स वगैरह मिला दे, अंडे मिला मिला दे तो ठीक है। तो ये फीवर में उनको दिया जा सकता है। जो भी जल्दी कोई कोई डॉग होता है जो दूध पचाने की क्षमता रखता है, दूध में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, तो उन्हें दूध रोटी भी आप दे सकते हैं। और किसी किसी केसेस में हम लोगों ने देखा है कि कभी कभी कि जब कुछ दूसरा कुछ किसी तरह का फूड नहीं खाता है, मतलब ऐसे नॉर्मली दूध रोटी वो नहीं खाता है, लेकिन फीवर के बाद समय अगर दूध रोटी दिया जाए वो खा लेता है और उसे हजम भी कर लेता है। तो ये इस तरह का जो इजीली डाइजेस्टेबल फूड है उसी तरह का देना चाहिए। ऐसे परिस्थितियों में मैं जो है फीवर अगर हाई है तो जनरली जो पैकेट फूड होता है वो मैं देने मना करता हूँ, क्योंकि उसमें काफ़ी सारे फैट रहते हैं। अगर आप देखेंगे कोई पैकेट फूड लेके हाथ में लेके तो ऑयली लगेगा, और फैटी फूड उस परिस्थिति में वो हानि करेगा। लेकिन हालांकि उसके लिए भी डाइजेस्टिव केयर टाइप का कुछ कंपनीज का के पास प्रिस्क्रिप्शन डाइट है तो वो दे सकते हैं, वो भी फिर ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है देखना पड़ेगा, फीवर के समय में आपको इजीली डाइजेस्टेबल फूड देना चाहिए। अब आते हैं बात, अगर समझिए कि आपका डॉग जो है खाना पीना छोड़ दे, तो ये जो होता है पहले ही जो हम लोग क्या करते हैं तो उसे हैंड फीडिंग करने लग जाते हैं कि अरे खाना छोड़ दिया, देखिए हम लोग तो खा रहे हैं या नहीं खा रहा है तो ठीक नहीं लग रहा है, तो क्या करते हैं कि हैंड फीडिंग ज़बरदस्ती करने लगते हैं। वो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। कभी कभी डॉग को क्या होता है उसके उसे कारण खोजने का कोशिश करें। कारण में क्या है कि कभी कभी क्या होता है ना कि डॉग साइकोलॉजिकली डिप्रेस्ड हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसके साथ कोई इंटरेक्ट नहीं कर रहा होता है, ना उसके साथ कोई खेल रहा होता है, कोई एक्टिविटी में नहीं है। सभी लोग घर में अगर चार लोग हैं तो चारों लोग अपना मोबाइल लेके वो अपना गेम वेम या सोशल नेटवर्क देख रहे होते हैं, तो वो सब सोशल मीडिया में बिजी रहते हैं। तो फिर वो क्या होता है ना, डॉग तो है अकेला पड़ जाता है, फिर वो खाना पीना छोड़ देता है ड्यू टू डिप्रेशन।
तो इससे बचने के लिए भी आपको देखना पड़ेगा कि डॉग को इन्वॉल्व करना पड़ेगा, थोड़ा सा एक्टिवेट करना पड़ेगा ताकि उसकी भूख जगे, उसको अच्छा लगे, तो वो भी करने की ज़रूरत है। उसका फेवरेट व्यक्ति अगर कहीं चला गया है तो भी वो खाना बंद कर देता है, तो वो भी आपको देखना पड़ेगा कि क्यों खाना बंद किया है। तो उसके फ़ोटो दिखाइए, उसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करवाइए, तो उसे वो थोड़ा सा ठीक होगा। तो इस तरह से और और इसके अलावा एक और कंडीशन आता है जैसे कि कफ हो गया है। अगर कफ हो गया है तो उस वक्त अगर डॉग आपका खाना नहीं खा रहा है तो आप क्या करेंगे? तो उसके लिए सबसे अच्छा उपाय है कि डॉग को स्टीम दें। स्टीम मतलब हुआ कि आपके पास अगर गीजर है या बाथरूम में गीजर है तो उसके क्या करें, आधा बाल्टी गर्म पानी ले लें, लेके उसे एक चम्मच उसमें विक्स मिला दें, मिला के डॉग को खिड़की दरवाज़ा बंद करके डॉग को अंदर रखे। उसके बाद जो है दस पंद्रह मिनट के बाद उसका थोड़ा सा ब्रीदिंग जो है ठीक होगा, सही होगा। उसके बाद उसे खाना दें तो जो है वो खाएगा। मतलब जो भी कंडीशन है जिस वजह से नहीं खा रहा होता है उसे एड्रेस करें, उसे देखें, उसके बाद ही उसे खाना दे तो अच्छा है। फीवर में भी मैं बताना चाहूँगा, अगर फीवर है तो उसे मेलोनेक्स या मेलोक्सिकैम जो सिरप है उसे देने के आधा घंटा बाद खाना दे, वो ज़रूर से खा लेगा। ऐसा हुआ है, ऐसा मैंने प्रैक्टिकली देखा हुआ है। तो बीमारी के बाद वक्त जो क्या खाना देते हैं ये मैंने आज डिस्कस किया और ये बहुत ही काफ़ी सारे प्रश्न आते हैं मेरे क्लिनिक में भी, लोग पूछते हैं कि ये क्या किया जाए और ये सही में बहुत ही सोचने वाली प्रॉब्लम है क्योंकि क्या दिया जाए। अब कुछ प्रॉब्लम ऐसे भी हैं जैसे लीवर फेल्यूर हो गया या फिर समझिए किडनी फेल्यूर हो गया, उस वक्त क्या देंगे? अगर किडनी फेल्यूर हो गया है, ये भी आजकल बड़े शहरों में बहुत हो रहा है किडनी फेल्यूर। अगर किडनी फेल्यूर हो गया है तो उसे हाई प्रोटीन डाइट देने की कोई आवश्यकता नहीं है। लो प्रोटीन डाइट, ऐसे आप जो है मछली, जनरली हम लोग मछली डॉग को नहीं देते हैं, लेकिन फिश मील से बना हुआ कोई फूड आप दे सकते हैं उस कंडीशन में, वो फ़ायदा करेगा। फिर जो है आप प्लांट जो प्रोटीन है मतलब वेजिटेरियन फूड वो दे सकते हैं, बॉयल्ड वेजिटेबल्स दे सकते हैं उस कंडीशन में, और तेल वेल ज़्यादा नहीं देना है जैसे जानते हैं क्योंकि लीवर प्रॉब्लम हो गया है। और जनरली पैकेट फूड उस वक्त नहीं देते हैं, पैकेट फूड में फिर वही ऑयल वाला चक्कर।
जनरली कंपनी वाले नहीं बोलेंगे बोलेंगे कि नहीं नहीं, आप तो सभी कंडीशन में दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। <laughs> क्यों बोलेंगे वो नहीं दे सकते, लेकिन मैं बोलता हूँ नहीं देना है अगर लीवर या किडनी का प्रॉब्लम है। किडनी डाइट भी है, किडनी डाइट बोलते हैं कि किडनी वाला डाइट कर दीजिए तो ठीक रहेगा, तो खैर किडनी डाइट आप दे सकते हैं, लेकिन बहुत महंगा है, उसे आप दे सकते हैं। और ऐसे घर का खाना आप दे सकते हैं जो वेजिटेरियन फूड हुआ, इवन दूध रोटी भी उस कंडीशन, लीवर फेल्योर के कंडीशन में आप दूध रोटी दे सकते हैं। क्यों दे सकते हैं मैं बताता हूँ। ये सिर्फ लीवर फेल्योर के केस हैं, या जब पेनक्रियाटाइटिस है, जो पेनक्रियाज में फेल्योर प्रॉब्लम है तब दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक एंजाइम होता है एमाइलेज, वो जो है निकल नहीं पाता है, वो उसके, उसका जो है स्टोमक में नहीं आता है। तो इसमें क्या होता है कि उसके जो फैट पचाने की जो वसा पचा, पचाने की क्षमता है वो चली जाती है, जिसे आप जो है अगर आप चाहें, अगर आप उसे मतलब नहीं देंगे, अगर आप फैटी फूड नहीं देंगे तो वो इजीली हजम कर लेगा उस फूड को, लेकिन अगर फैटी फूड या कोई भी उस तरह का फूड देंगे तो उसे पचाने में दिक्कत होगी। इसीलिए हम लोग उस कंडीशन में, लीवर फेल्योर के कंडीशन में या पेनक्रियाज के फेल्योर के कंडीशन में ये जो है हम लोग उसको दूध रोटी दे सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। तो इसी तरह के अगर आपको इस वीडियो से कोई प्रश्न पूछने हो तो नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं, मुझे पूछे पूछ सकते हैं, मैं उसके प्रत्येक सवाल का आपका जवाब दूंगा। लेकिन ध्यान रखें कि ये जो इस वीडियो की जो सब्जेक्ट है उसी सब्जेक्ट से रिलेटेड अगर प्रश्न पूछेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो बड़ा बेतुका लगता है। वो फीवर के कन वीडियो में पूछ रहे हैं डायरिया का, और फिर कि कहीं पूछ रहे हैं कि कौन सा ब्रीड लें, वो सब अजीब टाइप का लगता है। तो उस रिलेटेड सब्जेक्ट में अगर पूछेंगे तो मेरे लिए आसान होगा और मज़ा भी आएगा और आपकी, आपका भी ज्ञान बढ़ेगा, मेरा भी अच्छा रहेगा कि इंटरेक्ट करने में मज़ा आएगा। तो इस तरह के वीडियो मैं और भी लेके आऊँगा, लेकिन उसके लिए मैं, मुझे आप लोगों का सहयोग चाहिए। मैं उस आपको इस वीडियो को, इस चैनल को सब्सक्राइब करने में रिक्वेस्ट कर रहा हूँ इसीलिए, और इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और इसी के साथ अगले वीडियो तक के लिए बाय बाय।